Hello friends, welcome to my channel. Guys, स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल में। गाइस, कुछ मतलब एक मार्केट के आउटलुक के बारे में बताना है कि आप ना किसी इस, इन सब चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान में रख के चलिए, क्योंकि कुछ चीज़ें हैं अगर आपने इन स्टॉक्स में अगर नज़र नहीं डाली, अगर आप इन स्टॉक्स में अपनी नज़र नहीं डालते हो गाइस, तो आप कह सकते हो कि आपको इसमें नुकसान हो सकता है। ठीक है, एक आप कह सकते हो कि आपको एक लाइक लॉस का सामना करना पड़ सकता है। तो इस लॉस के सामना ना करना पड़े उसके लिए आपको कौन-कौन सी डिटेल्स का ध्यान रहना चाहिए, ठीक है, कौन-कौन सी इम्पोर्टेंट व्यूज़ होने चाहिए आप लोगों के लिए। एक नज़रिया, एक नज़रिया जो होता है ना इंसान का, वो इंसान को आगे ले जाता है। ठीक है, तो स्टॉक मार्केट आउटलुक के बारे में हम बात करेंगे। गाइस, मैं आप लोगों को बता दूं कि आपको पता है कि शेयर बाजार के लिए 2023 बहुत ज़्यादा शानदार रहा था। ठीक है, तो सेंसेक्स हो गया, निफ्टी हो गया, उस दौरान भी करीब ट्वेंटी परसेंट तक का रिटर्न दे चुके हैं। कि देखिए गाइस, बाजार के लिए नए साल 2024 जो है उसकी शुरुआत कमजोरी से ही रही है। आप लोगों को ये बात पता है, थोड़ा सा मार्केट पॉजिटिव ना रहकर volatility काफ़ी देखने को मिली थी। गाइस देखिए, पहली हफ्ते में अस्थिरता बढ़ी थी एंड volatility index अगर देखा जाए तो फिफ्टी सिक्स मतलब सॉरी फिफ्टी नाइन फिफ्टी नाइन मतलब आप लगा लो बीते एक जनवरी को बढ़कर फोर्टीन पॉइंट फाइव पर पहुंच गया था। गाइस, ये मैं vix, इसको सॉरी इसको मैं उसमें रोमन में पढ़ रही हूँ, उसको vix कहा जाता है। जो हमारे volatility index है ना vix, वो चौदह पॉइंट पाँच से पाँच पर पहुंच गया था। ठीक है, जिसको कहते हैं कि volatility काफ़ी ज़्यादा आ गई थी, जो उच्च स्तर की अस्थिरता का संकेत देता है। मतलब आप कह लो कि उसमें स्थिरता नहीं है, volatility फ्लक्चुएशन ज़्यादा रहेगी। या देखिए जो हमारा vix है, जो हमारा हाई vix स्तरों पर बड़ी बिकवाली का दौर आ सकता है। मतलब जिस तरीके से ये vix बढ़ा है ना, तो आप इसमें कह सकते हो कि इस बीच में आपको इस साल बिकवाली का दौर देखने को मिल सकता है। गाइस, मैं आपको बता दूं कि लंबी अवधि में भारत का शानदार प्रदर्शन जारी रहने का अनुमान है एंड इसके पीछे उन्होंने मजबूत इकोनॉमिक ग्रोथ, आप लगा लो इसके पीछे एक मजबूत इकोनॉमिक ग्रोथ है जो कि हमें न्यूज़ में सुनने को मिलती है। ठीक है, और जितनी भी राजनीतिक अस्थिरता है उसकी एक वजह रह सकती है। गाइस, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि जिन इन्वेस्टरों को 2024 में न, मतलब जिन चीज़ों पे नज़र रखने की ज़रूरत है, जो गाइस देखिए, एक तो चुनाव रैली है, ठीक है, चुनाव रैली से जो वोट है एंड उस रैली से बाज़ार के काफ़ी ऊपर जाने और ऑल जो अल नीनो है, ऑल नीनो आप लगा लो, ऑल नीनो के कारण फूड इन्फ्लेशन बढ़ने जैसे कारणों जो है इस शेयर का असर देखने को मिल सकता है। फूड इन्फ्लेशन बढ़ेगा एंड चुनाव की रैली देखने को मिलेगी, तो उसका कोई उतार चढ़ाव हमें अपने कहाँ देखने को मिलेगा, अपने बाज़ार में, अपने मार्केट में देखने को मिलेगा। गाइस, देखा जाए तो इस समय देखिए, इस समय आप प्राइस के आधार पर अगर देखा जाए तो थोड़ा सा करेक्शन, आपको एक करेक्शन का दौर देखने को मिल सकता है।
एंड एक रैली के रैली के बाद कई स्टॉक में एडजस्टमेंट देखने को भी मिल सकती है। वन स्टेप अप्रोच के साथ भी एक न्यू नज़रिया भी आपको रखना पड़ेगा, ठीक है। कंसोलिडेशन का तौर भी आ सकता है। गाइस अगर देखा जाए 2024 में ही दोनों ही प्रमुख इंडेक्स में 10 से लेकर 12 प्रतिशत का मामूली रिटर्न की उम्मीद थी, उम्मीद है। मतलब आप लगा लो इस साल आपको सेंसेक्स हो गया, निफ्टी हो गया, 10 से 12 प्रतिशत का रिटर्न की एक उम्मीद लेकर चलनी है, उससे ज़्यादा की नहीं। एंड एक डाइवर्सिफाई पर मल्टी एसेट का निवेश करते हुए चलना चलना है आपको। एक ही जगह पे पैसा नहीं लगा देना, एक ही सेक्टर में पैसा नहीं लगा देना, डाइवर्सिफाई करते हुए चलना है। एंड कमज़ोर फंडामेंटल वाले स्टॉक से दूर रहना है। गाइस मैं आपको बता दूं कि 2024 में जो मतलब एक उलटफेर एक उलटफेर मतलब लग उल्टा पुल्टा सा साल हो सकता है सेक्टर कैटेगरी के हिसाब से। देखिए हमें अपने माइंड में ना एक स्मॉल कैप है उसकी तुलना में लार्ज कैप अधिक पसंद होता है लोगों को, ठीक है। मोटे तौर पे इस साल में कुछ खास स्टॉक और सेक्टर में तेज़ी देखने को मिल भी सकती है आपको। गाइस आपको ना बैंक हो गया, ठीक है, manufacturing, pharma, chemical, IT sectors पसंद है, ठीक है। तो गाइस आप लोगों को क्या करना है इन इनमें ना देखिए मैं आपको बता दूं, बैंक, ठीक है, आपका मैन्युफैक्चरिंग हो गया, manufacturing, pharma, chemical, IT sector. तो गाइस आपको क्या करना है, इसमें कमज़ोर फंडामेंटल से दूर रहना है। जब बाजार में अस्थिरता हो तो मजबूत फंडामेंटल वाले शेयरों की ही तुलना में अधिक गिरावट देखने को मिल सकती है इनके अंदर। गाइस और देखा जाए तो आपको क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना है। फंडामेंटल के रूप में मजबूत शेयर में आप इन्वेस्ट करके एक चुनौती के तौर पे लेकर चल सकते हो, निपटाने में मदद मिलेगी। अगर अगर आप अच्छे खासे फंडामेंटल में इन्वेस्ट करते हो, अगर आपको लॉस भी हो रहा है तो आपके पोर्टफोलियो में तो एक ना आपका वो बैलेंस बना रहेगा, ठीक है। गाइस आपको ना स्टॉप लॉस लेकर भी साथ के साथ चलना है, जो कि आपको पता है ना जब स्टॉक ऊपर जाता है तो नीचे का तो यहाँ का जो स्टॉप लॉस होता है आपको वो स्टॉप लॉस लेकर चलना है, ठीक है। अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो इस साल में तो आपको स्टॉप लॉस पे अपना ध्यान देकर चलना है। गाइस देखिए मैं आपको बता दूं कि आपको कुछ पांच चीज़ें हैं जिनका ध्यान रखना है। कितनी चीज़ें हैं? फाइव स्टेप्स हैं जिनका ध्यान रखना है। फर्स्ट है गाइस आपको प्रीमियम वैल्यूएशन, प्रीमियम वैल्यूएशन मतलब भारतीय बाजार में फिलहाल अपने एक साल के फॉरवर्ड पी के बीस गुना पर कारोबार कर रहा है एंड ये इसकी लंबी अवधि के औसत से ऊपर है। गाइस अगर देखा जाए तो मजबूत रैली से वैल्यूएशन ऊंचा हो गया है और ये चुनाव पूर्व रैली को प्रभावित भी कर सकता है, ठीक है। अब आती है सेकंड। सेकंड में गाइस आपकी ऊंची महंगाई हो गई, ठीक है, जो हाई वैल्यूएशन हो, हाई इन्फ्लेशन हो गया, इंटरेस्ट की दरें हो गई, ठीक है। देखिए अगर अल नीनो के असर देश से देश में इस साल फूड इन्फ्लेशन बढ़ता है, अगर फूड इन्फ्लेशन बढ़ता है तो यह बाजार के लिए बहुत ही ज़्यादा चुनौतीपूर्ण हो सकता है। भारत में महंगाई लंबी अवधि के औसत से ऊपर बने रहने की उम्मीद भी है।
एंड वही ब्याज दरों में जल्द कटौती की संभावना सीमित ही देखने को मिलती है। गाइस एक तो ये चीज़ हो गई। एंड थर्ड पॉइंट है गाइस आपको भू राजनीतिक जोखिम, मतलब जो हमारे देश में आप कह लो जो युद्ध होता है उस पर थोड़ा सा ध्यान देखना है, वॉर जो होती है, ठीक है। ये देखिए रूस और यूक्रेन की है, रूस और यूक्रेन की वॉर है, इसराइल और हमास की, और लाल सागर वाली, जो लाल सागर वाले ना जहाज़ों पर जो हाल में ही हमला हुआ था माल ढुलाई लागत पे, तो सप्लाई से जुड़ी चुनौतियाँ, क्रूड की कीमतों में बढ़ोतरी हो सकती है। तो इससे मार्केट सेंटिमेंट कमज़ोर हो सकते हैं, ठीक है। ये तीन ऐसी चीज़ें हैं जो मार्केट पे बहुत ज़्यादा गहरा इम्पैक्ट डाल सकती है। अब मैं आती हूँ बॉन्ड यील्ड पे, जो हमारा फोर्थ पॉइंट है बॉन्ड यील्ड, ठीक है। गाइस बॉन्ड यील्ड में क्या है, दिसंबर क्वार्टर के दौरान ही बॉन्ड यील्ड में भारी गिरावट आई थी। हालांकि अब इसमें एक बार फिर से तेज़ी हुई है एंड जो शॉर्ट टर्म से शॉर्ट टर्म से माध्यम में अवधि जारी रह सकती है, मतलब शॉर्ट टर्म तक ये तेज़ी जारी रह सकती है किसमें, बॉन्ड यील्ड में। एंड गाइस आप लगा लो इस इसलिए बाजार को 2024 में रिवर्स सप्लाई का सामना करना पड़ सकता है, जिसका भारत पर एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, मतलब पड़ भी सकता है। अगर बॉन्ड यील्ड बढ़ा, इन्फ्लेशन बढ़ा, महंगाई आई, बहुत सी चीज़ें हैं गाइस इस बार मार्केट में उथल पुथल बनाकर रखने की। तो आपको कमज़ोर फंडामेंटल वाले स्टॉक पे बिल्कुल भी इन्वेस्ट करके नहीं चलना है। देख लीजिए एफ आई है उसमें, प्रॉफिट इसने सही दिया है, कैश फ्लो ऑपरेटिंग सही चल रहा है कि नहीं, ये सब चीज़ों को ध्यान में रखना है। इसके शेयर प्लेस तो नहीं हो रखी, कर्जा तो नहीं है कंपनी में ज़्यादा, R O C R O T है, अंडर वैल्यूड है स्टॉक, इस चीज़ पर ध्यान रखना है। हाँ, आप एक चीज़ और मैं कह सकती हूँ, एक्यूमुलेशन का दौर भी मिलेगा आपको। अगर किसी स्टॉक की क्वांटिटी कम है, किसी स्टॉक को आप बाय करना चाहते हो, कम प्राइस पे आ जाए, तो वो आप उसमें एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है, आप उसको बाय करके चल सकते हो। एंड आने वाले गाइस ये तीन से चार साल आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं गाइस, ठीक है। एक पांचवा पॉइंट है मंदी का, जिसको हम कहते हैं लाइक मंदी आ गई, इन्फ्लेशन आता है तो एक मंदी का दौर स्टार्ट हो जाता है। देखिए करेंसी में उतार चढ़ाव, पॉलिसी में बदलाव, ग्लोबल राजनीतिक अनिश्चितताएं एंड लोकसभा चुनाव 2024 में बाजार के लिए एक अहम जोखिम पैदा कर सकते हैं। गाइस अगर देखा जाए तो जो हमारे विकसित देशों की इकोनॉमिक है ना, उसमें मंदी भारतीय बाजारों को प्रभावित कर सकती है। इसके अलावा कम्युनिटी की अस्थिरता, कीमतें, विशेष रूप से क्रूड की कीमतें बाजार के सेंटिमेंट को कमज़ोर कर सकती है। तो गाइस ऑल ओवर मैं आपको यही कहूँगी, चीज़ों को ध्यान में रखकर रडार लेवल पे लेकर चलकर ही आप इन्वेस्ट करके चलिएगा। ऐसा नहीं कोई आप देखिए, मैं ये नहीं कहती कि खाली आप ही मेरी वीडियो यूट्यूब की वीडियो देखते हो, आप बहुत सी यूट्यूब की वीडियो देखते हो, कंपेयर भी करते हो किसी ने क्या बताया, किसी ने क्या बताया। तो किसी पे आंख बंद करके भरोसा नहीं करना है वीडियोस पे। आपको खुद का एक पॉइंट ऑफ व्यू होना चाहिए, स्टडी करना है आपको, देन तभी इन्वेस्ट करके चलना है। बाकी गाइज आई होप आपको चीज़ें मेरी कुछ जो मैंने गाइड्स करी हैं वो अच्छी लगी होंगी, समझ में भी आई होंगी। तो मेरे चैनल पर नए हैं ना, प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और चैनल वीडियो को फुल देखिएगा, स्किप मत करिएगा क्योंकि कोई भी एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है गाइस वो मिस हो सकती है। हाँ, मैं बीच बीच में कुछ मिस्टेक कर देती हूँ बोलने में, लेकिन मैं आप लोगों के लिए चीज़ें बहुत अच्छी लेकर आती हूँ ताकि आप लोगों को थोड़ा सा मतलब नॉलेज में रहे और आप उसको अपने नॉलेज में रखकर चीज़ों को ट्रेड कर सकें। बाकी गाइस मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर नए हो तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Bye guys, thank you.